नमस्कार आप सभी को, स्वागत है आप सभी का मेरे एक और नए वीडियो में। आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आज मैं एक ऐसे टॉपिक में बात करने वाला हूं जो आजकल बहुत चर्चा में है। टॉपिक है उत्तराखंड के त्रिस्तरीय पंचायत प्रतिनिधि क्यों अपना कार्यकाल बढ़ाने की मांग कर रहे हैं, क्यों अपने कार्यकाल को बढ़ाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं और क्यों सरकार को आंदोलन करने की धमकी दे रहे हैं। मैं एक ग्राम प्रधान हूं, मेरी ग्राम पंचायत बास्ती है और ग्राम पंचायत बास्ती देवभूमि उत्तराखंड के बागेश्वर डिस्ट्रिक्ट के कपकोट विकासखंड में आती है और मैं अपने ग्राम प्रधान संगठन विकासखंड कपकोट का ब्लॉक अध्यक्ष भी हूं। और मैं भी अपने ग्राम प्रधान साथियों के साथ अपने ग्राम प्रधान संगठन के बैनर तले इस संघर्ष में शामिल हूं और मैं भी चाहता हूं कि त्रिस्तरीय पंचायत प्रतिनिधियों का दो साल का कार्यकाल बढ़े। तो इसके पीछे क्या कारण है, क्यों हम लोग मांग कर रहे हैं, वो मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले आप सभी से मैं दोनों हाथ जोड़ के विनती करता हूं, आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। वीडियो को लास्ट तक देखने के बाद ही कमेंट करिए और बिना सोचे समझिए कुछ भी उल्टा सुल्टा कमेंट करने से बचें। और आपने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही एक शेयर जरूर कर दीजिए ताकि ये वीडियो अधिक से अधिक लोगों तक पहुंच सके और अधिक से अधिक लोगों तक मेरी बात पहुंच सके। आ, तो मैं अपने टॉपिक को शुरू करता हूं। आजकल आप देख रहे होंगे सोशल मीडिया, टीवी चैनल, समाचार पत्र, सब जगह एक ही टॉपिक चल रहा है कि उत्तराखंड के ग्राम प्रधान, उत्तराखंड के क्षेत्र पंचायत सदस्य, जिला पंचायत सदस्य, ब्लॉक प्रमुख, जिला पंचायत अध्यक्ष सब अपने कार्यकाल को बढ़ाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं। राज्य स्तर पर एक संगठन बना है त्रिस्तरीय पंचायत संगठन, जहां पर ग्राम प्रधान, क्षेत्र पंचायत और जिला पंचायत सब एकजुट होकर के सरकार से संघर्ष कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं कि हमारा कार्यकाल बढ़ाया जाए। उसके पीछे क्या कारण है वो मैं बताता हूं। सबसे पहले तो आप शायद जानते होंगे हमारे देवभूमि उत्तराखंड में पंचायतों के इलेक्शन दो बार होते हैं। बार जनपदों के इलेक्शन एक साथ होते हैं, लेकिन हरिद्वार जनपद का इलेक्शन अलग से होता है और वो काफी साल पहले से होते आया है और अभी भी वैसा ही चल रहा है। और आप लोग शायद ये भी जानते होंगे कि हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का एक सपना, एक संकल्प है कि एक देश एक चुनाव हो, पूरे देश में एक साथ चुनाव हो, लोकसभा और विधानसभा के चुनाव एक साथ हो। और वास्तव में हम उनके इस संकल्प का, इस सपने का आदर करते हैं, उनका सम्मान करते हैं और ऐसे फैसले का हम स्वागत करते हैं। अगर एक देश एक चुनाव होगा तो निश्चित ही देश की अर्थव्यवस्था को और बल मिलेगा, क्योंकि जितने बार इलेक्शन होते हैं उतने बार देश की अर्थव्यवस्था खराब होती है। देश को बहुत सारी व्यवस्थाएं करनी होती हैं, इलेक्शन में काफ़ी जिम्मेदारियां होती हैं, सरकार का काफ़ी बजट भी खर्च होता है और काफ़ी दिक्कतें भी होती हैं। अगर एक देश एक चुनाव होगा तो लोगों को भी परेशानियां नहीं होंगी, क्योंकि समय समय पर आचार संहिता नहीं लगेगी और एक साथ चुनाव होंगे, व्यवस्थाएं ठीक हो जाएंगी। और उसी प्रकार हम चाहते हैं कि एक राज्य एक चुनाव, यानी कि हमारे उत्तराखंड प्रदेश में अगर तेरह जनपद हैं तो फिर तेरह जनपदों के पंचायत चुनाव एक साथ क्यों नहीं हो सकते हैं, हमारा ये प्रश्न है। और अगर सरकार चाहती है तो ऐसा कर सकती है। इससे कहीं ना कहीं हमारी उत्तराखंड सरकार को भी एक फ़ायदा होगा। फ़ायदा क्या होगा? दो बार चुनाव कराने में कितनी व्यवस्थाएँ करनी होती हैं। अगर पूरे प्रदेश के पंचायती चुनाव एक साथ होंगे तो सरकार को बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। अगर दो बार होंगे तो जैसे कि अभी 2025 में चुनाव होंगे, फिर 2027 में होंगे, तो कितनी परेशानियाँ सरकार को होती हैं, कितनी व्यवस्थाएँ करनी पड़ती हैं, कितना बजट खर्च होता है, सारी चीज़ों को देखते हुए हम भी ये मांग कर रहे हैं कि एक राज्य एक चुनाव हो। हमारा बारह जनपदों का चुनाव हरिद्वार जनपद के चुनाव के साथ होना चाहिए। मतलब अभी हरिद्वार जनपद में जब लास्ट बार पंचायती चुनाव हुए थे, मात्र तीन साल हुए हैं, उनके पंचायत कार्यकाल का अभी दो साल के आसपास का समय अभी शेष है, दो से ढाई साल का, और हमारा लगभग छः महीने का समय शेष है, और हमारा कार्यकाल पूरा होने को है नवंबर 2024 में, और 2027 में हरिद्वार जनपद के चुनाव होंगे। तो हम चाहते हैं कि दो साल का कार्यकाल अगर बढ़े, अगर बढ़ता है, सरकार हमारी बात मानती है, तो निश्चित ही हमारे इलेक्शन भी हरिद्वार जनपद के इलेक्शन के साथ होंगे, जिसमें एक देश एक चुनाव या फिर एक राज्य एक चुनाव की अवधारणा सफल हो पाएगी। और दूसरा हमारा जो विषय है वो ये है, आप सब लोग जानते हैं, जब हम लोग निर्वाचित होके आए और हमने अपने ग्राम पंचायतों में काम करना स्टार्ट किया, तो एक बहुत बड़ी वैश्विक महामारी आई, कोरोना जैसी महामारी से हम सब लोग परेशान हुए, आप सब लोग जानते हैं, और उसमें बहुत लंबे समय तक लॉकडाउन लगा। लॉकडाउन में कोई विकास कार्य नहीं हो पाए और हम लोग सब अपने गांव की जनता को, अपने गांव के लोगों को बचाने में जुटे रहे। और वर्ष 2019-20, वर्ष 2020-21 और वर्ष 2021-22, तीन साल का बजट हमारा डंप पड़ा हुआ था, खातों में जमा था, हमारे विकास कार्य रुक गए थे। और उसके बाद वर्ष 2022 में हम लोगों ने थोड़ा बहुत काम किया, लेकिन उसके बाद क्या हुआ, 2022 में भी विधानसभा चुनाव हुए। बहुत समय हमारा विधानसभा चुनाव की वजह से खराब हुआ, क्योंकि आचार संहिता लगी, आचार संहिता में विकास कार्य बंद हो गए। और उसके बाद 2022 लास्ट लास्ट और 2023 में हमको काम करने का जो मौका मिला, हमने जो दो, 2019, 2020, 2021 का जो बजट था हमारा 2019, 20, 20, 21 और 21, 22 का, वो खर्च किया हमने 2022-23 में। लेकिन अभी भी बहुत सारे ग्राम पंचायतें ऐसी हैं जहां पे 2020, 21, 2021, 22 का बजट खर्च नहीं हो पाया है, क्योंकि उनको समय नहीं मिला काम करने का। बहुत सारे गांव ऐसे हैं जहां पे मजदूर नहीं मिलते हैं काम करने के लिए। और सरकार की पॉलिसी ये है कि गांव में कोई भी विकास कार्य होते हैं, चाहे मनरेगा के कार्य हो, चाहे वित्त के कार्य हो, पंद्रहवें वित्त के कार्य हो, राज्य वित्त के कार्य हो, तो सारे कार्यों की पेमेंट ऑनलाइन होती है, लेबरों के खातों में पेमेंट जाती है और गांव के मजदूरों से ही काम कराने का प्रावधान है। ऐसे में हम लोग बाहरी मजदूरों से काम नहीं करा पाए, जिस कारण गाँव में, जिस गाँव में मजदूरों की कमी है, जहाँ पे लोग लेबरी नहीं करते हैं, वहाँ पर विकास कार्य रुक गए। अब हुआ क्या, धीरे धीरे लोगों ने विकास कार्य करने शुरू किए, लेकिन एक साल में तीन साल के विकास कार्य हम नहीं कर पाए। उससे क्या हुआ कि हमारा पैसा अभी भी खातों में जमा है, बहुत सारी ऐसी योजनाएँ हैं जिसमें पैसा खर्च होना है, हो नहीं पा रहा है। तो ये भी एक कारण है और इस कारण से भी हम चाहते हैं कि हमारा कार्यकाल बढ़े और जो दो साल का कार्यकाल कोरोना जैसी वैश्विक महामारी में हमारा खराब हुआ था, उसमें हम लोग विकास कार्य नहीं कर पाए थे, वो दो साल का कार्यकाल अगर हमारा बढ़ता है तो निश्चित ही जो कार्यकाल हमारा वहाँ पर खराब हुआ था, जो काम हम नहीं कर पाए थे, वो काम करने का हमको मौका मिलेगा। और जब हम लोग चुनाव लड़ रहे थे, आप लोग भी अगर भविष्य में चुनाव लड़ोगे या कभी आपने चुनाव लड़ा होगा तो आप जानते होंगे कि भाई जब हम चुनाव लड़ते हैं उस समय जनता से कुछ वायदे करते हैं। हम चाहते हैं कि हम अपने गाँव का विकास करें, अपने क्षेत्र का विकास करें, जनता से हम लोग वायदे करते हैं कि हम ये करेंगे वो करेंगे। लेकिन जब पाँच साल का कार्यकाल हमारा जो होता है उसमें से दो या ढाई साल हमारा कोरोना जैसी वैश्विक महामारी में गुजर गया, तो जो हमने वायदे किए थे उन वायदों पर हम खरा नहीं उतर पाए, क्योंकि हमारा पूरा फोकस कोरोना से लड़ने के लिए था, पूरा फोकस हमने गाँव की जनता को बचाने में लगाया था, हमारा कोई भी फोकस उस समय विकास कार्यों में नहीं था। लेकिन अब क्या है कि गाँव के लोग हमको गाली कर रहे हैं कि प्रधान जी आपने ये काम नहीं किया, आपने ये वायदे किए थे, वो वायदे किए थे, क्यों काम नहीं हो रहे हैं। तो यही कारण है कि हम लोग चाहते हैं कि हमको पूरा का पूरा जो पाँच साल का एक समय होता है, एक पंचवर्षीय योजना होती है, पाँच साल का जो कार्यकाल होता है उसमें पूरा पाँच साल काम करने के लिए मिलता है, लेकिन हमको मात्र दो साल ढाई साल काम करने के लिए मिला है। और उसमें भी हम लोग कभी बरसात में आपदाएँ आ जाती हैं, कभी लोकसभा चुनाव की आचार संहिता लगी, कभी विधानसभा चुनाव की आचार संहिता लगी, तो उसकी वजह से काम नहीं कर पाए। तो हमारा उद्देश्य ये है कि अगर दो साल का कार्यकाल बढ़ता है तो हमने जो वायदे किए थे वो वायदे भी हम पूरे करेंगे, विकास कार्य हम कंप्लीट करेंगे। और जो एक राज्य में दो बार पंचायत के चुनाव होते हैं उसको भी हम लोग एक राज्य एक चुनाव की जो अवधारणा है, एक देश एक चुनाव की जो अवधारणा है, उसको एक राज्य एक चुनाव में कन्वर्ट करेंगे। सबसे पहले जब एक राज्य में एक चुनाव होंगे तभी तो एक देश में एक चुनाव हो पाएँगे। अगर एक राज्य में पंचायत जैसी जो जो व्यवस्थाएँ हैं, पंचायती चुनाव जो है, अगर पंचायती चुनाव अगर दो बार होते हैं एक राज्य में तो फिर एक देश एक राज्य की हम, एक देश एक चुनाव की हम परिकल्पना नहीं कर सकते हैं। किसी भी कंडीशन में हम एक देश एक चुनाव की परिकल्पना नहीं कर सकते हैं और हम सोच भी नहीं सकते हैं कि एक देश एक चुनाव का जो सपना है सरकार का, मोदी जी का, वो सफल होगा। क्योंकि जब एक राज्य में हम पंचायत के चुनाव दो बार करा रहे हैं तो कहाँ से फिर हम अपने एक देश एक चुनाव के संकल्प को पूरा करेंगे। तो इसीलिए मैं आप सभी लोगों से निवेदन करता हूँ, कहीं पर भी आपको कोई टीवी वाइट्स मिलती है, कोई न्यूज़ मिलती है, आप लोग ग्राम प्रधानों को गाली करते हैं, बहुत सारे लोग बोलते हैं ग्राम प्रधान चोर हैं, ग्राम प्रधान कुछ काम नहीं करते हैं, घोटाला करते हैं करते हैं। देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज का जो समय है वो पहले का जैसा नहीं है। आजकल कोई भी कार्य होते हैं उसकी ऑनलाइन मॉनिटरिंग होती है। कोई भी कार्य को शुरू करने से पहले वहाँ की फोटोग्राफ ऑनलाइन जियो टैगिंग में फिट करनी होती है, काम के दौरान की फोटोग्राफ देनी होती है, काम के बाद की फोटोग्राफ देनी होती है, सोशल ऑडिट होते हैं, धरातल में बहुत प्रकार की जांचें होती हैं और इतना ही नहीं, जो पेमेंट सिस्टम होता था, पहले चेक के माध्यम से ग्राम प्रधानों को पेमेंट किया जाता था, अब ऐसा नहीं है। अब डायरेक्ट मजदूरों के खातों में पैसा जाता है। अगर किसी मजदूर के खाते में हम पैसा डालते हैं तो वो डायरेक्ट मतलब कोई मजदूर अगर काम करता है तो वो पैसा डायरेक्ट मजदूर के खाते में जाता है। और अगर आप किसी दूसरे व्यक्ति के खाते में पैसा डालोगे, बाहर के लोगों के खातों में पैसा डालोगे तो उसका पूरा पता लग जाता है। किसी भी प्रकार का कोई भ्रष्टाचार, कोई घोटाला अब नहीं रहा जैसे पहले होता था। हम मानते हैं पहले होता था, बहुत होता था, सारे लोग नहीं करते थे, कुछ लोग करते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। लेकिन हो सकता है कि वर्तमान के कुछ ग्राम प्रधान ऐसे भी हैं कि वो काम नहीं कर पा रहे हैं, उनकी फाइनेंशियल कंडीशन सही नहीं है, वो बहुत तेज तरार नहीं है, वो काम नहीं कर पाते हैं, अपना बजट खर्च नहीं कर पाते हैं, तो उसमें आप ये नहीं कह सकते हैं कि ग्राम प्रधान ने गलत कर दिया, क्योंकि उनको आपने चुना है। और कई प्रधान ऐसे हैं क्योंकि जैसे जब से ऑनलाइन पेमेंट का सिस्टम आया, मटेरियल भी सारा ऑनलाइन जो है परचेज करना है, अभी कुछ समय में ऐसा हो जाएगा कि सब मटेरियल भी टेंडरिंग सिस्टम से होगा। तो इस प्रकार से जब काम करने की जो व्यवस्थाएं सरकार ने बना रखी है, अगर ऐसी व्यवस्था से काम होंगे तो घोटाले तो हो नहीं सकते हैं, आ, कहीं भी किसी भी प्रकार का भ्रष्टाचार नहीं हो सकता है। हाँ, इतना जरूर हो सकता है कि काम करने का समय जो हमको मिलता है उस समय में हम उस काम को पूरा नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जटिल प्रक्रिया हो गई है। जटिल प्रक्रिया होने की वजह से पंचायतों में जो बजट आता है वो समय पर खर्च नहीं हो पा रहा है। तो इसीलिए आप लोग अनाप शनाप जो बातें करते हैं, आप जो गालियां करते हैं, आप जो कमेंट करते हैं, मैं देख रहा हूँ कई टीवी वैट्स हम जब करते हैं, न्यूज़ चैनलों में अपनी वैट देते हैं तो उसमें लोग नीचे से गालियाँ कर देते हैं, तो ऐसा मत कीजिए। और हो सकता है कि सारे ग्राम प्रधान गलत ना हो, हो सकता है सारे ग्राम प्रधान सही ना हो, कुछ गलत भी हो सकते हैं, कुछ सही भी हो सकते हैं, लेकिन आप सारे ग्राम प्रधानों को गलत कहते हो, सारे ग्राम प्रधानों को गाली करते हो, ये बहुत गलत करते हो। ऐसा मत कीजिए, क्योंकि ग्राम प्रधान गांव का पहला व्यक्ति होता है। अगर आप गांव में एकजुट होकर के ग्राम प्रधान का साथ देंगे, ग्राम प्रधान के साथ कदम से कदम मिला के अगर आपके गांव का विकास करने का अगर आपने संकल्प ले लिया तो निश्चित ही आपके गांव का विकास होगा। और जिस दिन गांव के लोगों ने मेरा नहीं हमारा ये वाला सिद्धांत अपना लिया, और जिस दिन गांव के लोगों ने ये बोल दिया कि यार मेरा रास्ता तो बाद में बन जाएगा, पहले फलाने के घर में जाने वाला रास्ता बनाओ क्योंकि वो मेरे से ज़्यादा खराब है, वो मेरे रास्ते से ज़्यादा खराब स्थिति में है, जिस दिन ऐसी सोच लोगों के दिमाग में आ जाएगी तो उस दिन निश्चित ही गाँव का विकास होना स्टार्ट होगा। तो इसलिए मैं आप सभी से निवेदन करता हूं, आप सब लोग सपोर्ट कीजिए, अपने त्रिस्तरीय पंचायत प्रतिनिधियों को सपोर्ट कीजिए। अगर एक राज्य एक चुनाव होगा, पूरे तेरह जनपदों का चुनाव एक साथ होगा तो सारी व्यवस्थाएं ठीक होंगी और ग्राम पंचायतों को भी बहुत मजबूती मिलेगी। और जो दो ढाई साल का कार्यकाल हमारा कोरोना जैसी वैश्विक महामारी में बीता है, उस समय अगर हमको एडिशनल मिलता है पंचायतों में काम करने का, तो हमने जो आप लोगों से वायदे किए थे वो वायदे भी हम लोग पूरा करेंगे। तो फिलहाल मैं आज के इस टॉपिक को करता हूँ यहीं पर ख़त्म। अगर आपको मेरा ये टॉपिक, ये विषय अच्छा लगा, ये वीडियो अच्छी लगी तो एक शेयर जरूर करना, और बहुत जल्दी एक नए टॉपिक के साथ मैं फिर से मुलाकात करूंगा। आजकल बरसात का समय है, आप लोग घर से बाहर निकलते हैं तो अपना ख्याल रखें, अनावश्यक घर से बाहर ना निकलिए, और आपदा से निपटने के लिए आप सचेत रहिए। आपदा कंट्रोल रूम का नंबर आपके पास होना चाहिए, अपने संबंधित अधिकारी कर्मचारियों का नंबर आपके पास होना चाहिए। कहीं पर भी कोई आपदा आती है तो उसमें एक दूसरे को मदद कीजिए और इस आपदा से निपटिए। उसके बाद फिर पंचायत चुनाव आएंगे और आप लोग तैयारी कर रहे होंगे, उसके बारे में भी हम अलग से वीडियोस लेके आएंगे, बहुत सारी जानकारी आपको देंगे। फिलहाल इस वीडियो को करता हूँ यहीं पर एंड और मिलता हूँ बहुत जल्दी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय देवभूमि उत्तराखंड।